नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर अशोक कुमार आपका स्वागत करता हूँ। आज की चर्चा का विषय है आधुनिक ग्रंथालय, जिसके इस वीडियो लेक्चर प्रोग्राम के उद्देश्य हैं आधुनिक समाज में कंप्यूटर के प्रभावों के बारे में जानना तथा ग्रंथालय स्वचालन की आवश्यकता को समझना। परिचय, ग्रंथालय के कार्य एवं सेवाएँ, ग्रंथालय के संचालन में कंप्यूटर का अनुप्रयोग, उपयोक्ताओं को विशिष्ट विषय में विस्तृत सटीक सूचनाओं को तीव्र समय में उपलब्ध कराना, बहुआयामी रूप से सूचनाओं के उत्पादन में वृद्धि और उसके व्यवस्थापन और प्रसार की चुनौती, हस्तचलित और परंपरागत प्रणाली से विशाल सूचनाओं को व्यवस्थापन करने की समस्या, उपयोक्ताओं को कुशल और समयबद्ध सेवाओं हेतु ग्रंथालयों का कंप्यूटरीकरण। अब आप विभिन्न प्रकार के ग्रंथालयों और उनके कार्यों और सेवाओं से परिचित हैं। हम जानते हैं कंप्यूटर का अनुप्रयोग विशेष रूप से ग्रंथालयों के संचालन में विविध प्रकार से अंतर्निहित है। आज के समय में उपयोक्ताओं को विशिष्ट विषय में विस्तृत सूचनाएँ सटीक, तीव्र व कम से कम समय में उपलब्ध कराने की आवश्यकता होती है। सूचनाओं के उत्पादन की बहुआयामी में वृद्धि और उसके उपयोग ने ग्रंथालय अध्यक्षों के सामने उसके व्यवस्थापन और प्रचार करने जैसे चुनौतियाँ प्रस्तुत की हैं। अतः विशाल सूचनाओं को हस्तचलित एवं परंपरागत प्रणाली से व्यवस्थित करने में अत्यधिक समय लगता है। अतः उपयोक्ताओं को कुशल और समयबद्ध सेवाएँ प्रदान करने के लिए ग्रंथालयों को कंप्यूटरीकृत करने की तत्काल आवश्यकता है, ताकि हम वर्तमान समय में अपने उपयोक्ताओं की आवश्यकताओं को पूर्ण कर सकें, तीव्र गति से और सटीक रूप से उनको सूचनाएँ उपलब्ध करा सकें। उपयोक्ताओं का प्रत्येक पल मूल्यवान है। उपयोक्ताओं के समय को बचाना किसी भी सेवा उन्मुख संगठन का दायित्व होता है। ग्रंथालय विज्ञान के चतुर्थ सूत्र पाठक के समय की बचत की पूर्ति करता है। कुछ महत्वपूर्ण कारणों से ग्रंथालयों के कंप्यूटरीकरण प्रबंधन पर बल दिया जाता है। ग्रंथालय संचालन के विभिन्न पहलू, आधुनिक समाज में कंप्यूटर के प्रभाव। इसके अलावा इस व्यस्त संसार में उपयोक्ताओं का प्रत्येक पल मूल्यवान होता है। सेवा उन्मुख संगठन के लिए यह अनिवार्य है कि वे अपने उपयोक्ताओं के समय की बचत करें।
जो कि ग्रंथालय के चतुर्थ सूत्र अर्थात पाठक का समय बचाने की पूर्ति करता है। प्रक्रिया की गति, कैटलॉग कैबिनेट को हटाकर स्थान बचाना, आंकड़ों की शुद्धता व सटीकता और प्रणाली में विश्वसनीयता इत्यादि कुछ महत्वपूर्ण कारण कारणों से ग्रंथालयों के कंप्यूटरीकरण पर बल दिया जाता है। अतः इस पाठ में हम ग्रंथालय संचालन के विभिन्न पहलुओं और उसके आधुनिक समाज में कंप्यूटर के प्रभाव के बारे में चर्चा करेंगे। आइए आधुनिक समाज में कंप्यूटर के प्रभाव को समझें। वर्तमान युग कंप्यूटर का युग है। कंप्यूटर का दैनिक जीवन में उपयोग, कंप्यूटर प्रौद्योगिकी द्वारा सूचना संप्रेषण का संभव होना, कंप्यूटर प्रौद्योगिकी का व्यक्ति, संगठन, समाज पर प्रभाव, कंप्यूटर का सूचना संप्रेषण पर प्रभाव, कंप्यूटर प्रौद्योगिकी पूर्व अन्य प्रकार के संप्रेषण प्रणालियों का प्रयोग। आधुनिक समाज में कंप्यूटर का प्रभाव। कंप्यूटर का विकास 20वीं सदी की सबसे बड़ी वैज्ञानिक उपलब्धियों में से एक है और वर्तमान युग कंप्यूटर का युग है और अधिकांश लोग कंप्यूटर का उपयोग कर रहे हैं। आज कंप्यूटर हमारे दैनिक जीवन का अभिन्न अंग बन गया है। कंप्यूटर प्रौद्योगिकी ने सूचना संप्रेषण को विश्व के एक स्थान से दूसरे स्थान तक कुछ ही क्षणों में पहुंचना संभव बना दिया है। कंप्यूटर प्रौद्योगिकी से वर्तमान समाज में हमारे जीने के तरीकों में कई परिवर्तन आए हैं। इससे व्यक्ति ही नहीं बल्कि संगठन और समाज भी प्रभावित हुए हैं। हमारे व्यक्तिगत जीवन में हमने देखा है कि कंप्यूटर ने हमारी आपसी सूचनाओं के संप्रेषण की प्रणालियों पर अत्यधिक प्रभाव डाला है। आधुनिक समाज में कंप्यूटर का प्रभाव, हम जानते हैं पुराने माध्यमों के प्रयोग द्वारा सूचनाएं प्राप्त करने में देरी होती थी। अतः कंप्यूटर नेटवर्क और ईमेल, इंटरनेट, फ़ोन, मोबाइल आदि द्वारा जनसंचार, सूचना भेजने और प्राप्त करने के सस्ते सरल संसाधन, वीडियो कॉल और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा, लोगों के कार्य करने के तरीकों में बदलाव, कंप्यूटर का विभिन्न क्षेत्रों में विविध कार्यों में प्रयोग, सूचना प्रक्रिया, इसके उत्पादन में शीघ्रता व सटीकता, सामाजिक दृष्टिकोण में बदलाव। विगत वर्षों में जब कंप्यूटर प्रौद्योगिकी अपनी शैशव अवस्था में थी, तब अन्य प्रकार के संप्रेषण प्रणालियाँ जैसे कि टेलीग्राम, पोस्ट और बाद में टेलीफोन पर विश्वास था। संचार प्रणाली के माध्यम संपर्क के लिए थे, यद्यपि सभी प्रकार के अपने आप में प्रभावशाली थे, लेकिन कई बार जैसे पोस्ट, टेलीग्राम आदि सूचनाएं प्राप्त करने में देरी होने से अविश्वसनीय साबित हुए। नेटवर्क की शुरुआत में कंप्यूटर, फ़ोन व मोबाइल जुड़े और आज हम इंटरनेट के माध्यम से ईमेल से संदेश भेजने और प्राप्त करने में सक्षम हैं। यह सूचना भेजने और प्राप्त करने का सस्ता, आसान और तेज़ तरीका है।
इसके अलावा प्रौद्योगिकी से वीडियो कॉल और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा कंप्यूटर व मोबाइल पर प्रदान की जाती है। जैसे हम आज फेसबुक और व्हाट्सएप ऐप के थ्रू अपने परिचितों को व्हाट्सएप कॉल कर सकते हैं, फेसबुक कॉल कर सकते हैं। कंप्यूटर ने वास्तव में लोगों के कार्य करने के तरीके को बदल दिया है। कंप्यूटर से हम व्यवसाय, शिक्षा, विनिर्माण, परिवहन और अन्य क्षेत्रों के विविध कार्यों को कर सकते हैं। सूच कंप्यूटर ने सूचना प्रक्रिया व नई सूचनाओं के उत्पादन में शीघ्रता एवं सटीकता प्रदान की है, जिससे संसार के दृष्टिकोण में बदलाव हुए हैं। अतः आधुनिक समाज में कंप्यूटर के प्रभाव को मार्टिन ने अपने मत अनुसार व्यक्त किया है, जिसे तीन भागों में बांटा गया है। हस्तचलित कार्यों को स्वचालित करना, यह समझना कि हम जो कार्य कर रहे हैं वह परिवर्तनशील हैं। इन शक्तियों के प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप समाज में परिवर्तन होते हैं। मार्टिन के मत के अनुसार हमारे समाज में स्वचालन तीन स्तरों पर होता है। पहला, हस्तचलित कार्यों को स्वचालित करना। दूसरा, यह समझना कि हम जो कार्य कर रहे हैं वह परिवर्तनशील हैं। तीसरा, इन शक्तियों के प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप समाज में परिवर्तन होते हैं। अतः मार्टिन के मत के अनुसार हमें इस बात की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ग्रंथालय हमेशा प्रौद्योगिकी के प्रयोग में सबसे आगे रहे हैं। अतः 21वीं शताब्दी के ग्रंथालयों एवं सूचना समाज में विकास के लिए ये एक अच्छी पहल है। आइए ग्रंथालय स्वचालन की आवश्यकता को समझें। पहला, विकास की प्रक्रिया में सूचना को अनिवार्य योगदान है। लक्षित उपयोक्ताओं को समय पर उपलब्ध हो। योजना और विकास की गतिविधियों के लिए सूचना हस्तचलित प्रणाली थकाने व समय नष्ट करने वाली है। उपयोक्ताओं की सूचना की तुरंत आवश्यकता। स्वचालन जैसी सुविधाजनक प्रक्रिया। ग्रंथालय स्वचालन के बारे में चिंतन। समग्र पर समस्त संग्रह को अपने उपयोक्ताओं को उपलब्ध कराने की क्षमता। वैज्ञानिकों, प्रौद्योगिकीविदों, शोधकर्ताओं, शिक्षकों आदि के द्वारा यह सर्वमान्य है कि विकास की प्रक्रिया में सूचना का अनिवार्य योगदान है। यह सूचना सिर्फ तभी मूल्यवान होती है जब लक्षित उपयोक्ताओं को समय पर उपलब्ध होती है। किसी भी योजना और विकास की गति में तुरंत ही सूचना पहुंचाने की आवश्यकता होती है, जबकि हस्तचलित खोज व पुनः प्राप्ति थकाने व समय नष्ट करने वाली होती है। उपयोक्ताओं की सूचना की तुरंत आवश्यकता की पूर्ति के लिए हमारे पास दो विकल्प हैं। या तो सूचनाओं को तैयार करके उनका भंडारण करें, अन्यथा दूर स्थित बड़े डेटाबेस के अभिगम पर भरोसा रखें।
इसीलिए हमें कुछ ऐसे तरीकों पर निर्भर रहना पड़ता है जिसकी प्रक्रिया सुविधाजनक हो। इस संदर्भ में हमारे पास स्वचालन ही एकमात्र समाधान है। इसकी आवश्यकता को स्वीकारते हुए ग्रंथालयों ने गंभीरता से ग्रंथालय स्वचालन की गतिविधियों के बारे में चिंतन करना शुरू कर दिया है। इस प्रणाली के द्वारा वे अपने समग्र संग्रह को अपने उपयोक्ताओं को समय पर उपलब्ध कराने में सक्षम हैं। ग्रंथालय स्वचालन की आवश्यकता, सूचना साहित्यिक विस्फोट, अत्यधिक मात्रा में आंकड़ों सूचनाओं को संभालना, लिखित एवं सूचनाएँ, अनुसंधान और सूचनाओं की अंतर्विषयी प्रकृति, सूचना और इसकी पुनः प्राप्ति की प्रक्रिया में तेजी, सूचना की खोज में लचीलापन, सूचना स्रोतों पर स्थानीय, क्षेत्रीय, राष्ट्रीय स्तर पर नियंत्रण, नई सूचना प्रौद्योगिकी पर आर्थिक प्रभाव, संप्रेषण में भौगोलिक और अन्य बाधाएँ, ग्रंथालय में उपलब्ध बाह्य एवं आंतरिक संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग, वर्तमान सेवाओं में सुधार करके गुणवत्ता, नियमितता व उपयोगिता आदि कार्यों में पुनरावृत्ति को रोकना, वर्तमान कर्मचारियों की सेवाओं का प्रभावशाली तरीके से उपयोग करना। आइए स्वचालन की आवश्यकता के कारणों को समझें। पहला, विश्व में हो रहे साहित्यिक विस्फोट और सूचनाओं की अधिकता के कारण हमें स्वचालन की अत्यधिक आवश्यकता है। दिन प्रतिदिन अधिक मात्रा में आंकड़ों और सूचनाओं को संभालना पड़ता है, जिसका एकमात्र उपाय स्वचालन है। जटिल और लिखित हुई लिखित सूचनाओं को संभालने के लिए स्वचालन एक उपयुक्त प्रणाली है। अनुसंधान और सूचनाओं की अंतर्विषयी प्रकृति के कारण हमें सूचनाओं का भंडारण करना पड़ता है। सूचनाओं और इसकी पुनः प्राप्ति की प्रक्रिया में तेजी आसानी से लाई जा सकती है। सूचना की खोज में लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी, आप नए नए तरीकों का इस्तेमाल करके सूचना की खोज कर सकते हैं। संदर्भ सूची, बिब्लियोग्राफी व स्थानीय क्षेत्रीय स्तर पर नियंत्रण कर सकते हैं। स्वचालन द्वारा नई सूचना प्रौद्योगिकी पर अधिक प्रभाव, संप्रेक्षण में भौगोलिक और अन्य बाधाएँ, उपलब्ध बाह्य व आंतरिक ग्रंथालय संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग, वर्तमान सेवाओं में सुधार, गुणवत्ता, नियमितता व उपयोगिता आदि संबंधित कार्य स्वचालन द्वारा भलीभांति किए जा सकते हैं। अतः कार्यों में पुनरावृत्ति को रोकना और वर्तमान कर्मचारियों की सेवाओं का प्रभावशाली ढंग से उपयोग स्वचालन द्वारा आसानी से किया जा सकता है। अतः इस वीडियो लेक्चर में हमने जाना आधुनिक ग्रंथालयों, आधुनिक समाज में कंप्यूटर के प्रभाव के बारे में और ग्रंथालय स्वचालन की आवश्यकता के बारे में। धन्यवाद।